एलो एवरिवन स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल चीनेस एकडमी में तो हमारे चैनल पे स्टुडेंट्स आपको O-Level, CCC, Tally, HTML, Python और भी कई सारी कम्प्यूटर की जानकारियां मिलेंगी आज हम HTML पे वीडियो बनाने वाले हैं जिसका आज का टॉपिक है How to create an HTML button that acts like a link एक लिंक की तरह काम करने वाला HTML बटन कैसे बना है तो चलिए स्टाट करते हैं तो HTML पे काम करने के लिए सबसे पले हैं Notepad को उपन करना पड़ता है Notepad उपन करने का सिंपल तरीका विंडो की के साथ आठ प्रेस करके आप उसमें Notepad लिख आउन कर सकते हैं या फिर आप Start बटन पे क्लिक करके वहाँ पे भी Notepad लिखके आप Notepad को उपन कर सकते हैं तो चलिए स्टाट करते हैं कि हम HTML पे कैसे बनाएंगे link पहले हम HTML लिखेंगे head title जो भी title आपको देना है आप वो दे सकते हैं title close कर देंगे यहाँ पर हम head close कर देंगे अब हमें वो button मनाना है जिस पे हम click करें और वो page हमारा खुल के सामने आ जाए एक तो होता है reference लगाना है reference अलग चीज है और button पे click करके जैसे login का button होता है तो उस पे आप click करते हो तो आपकि Facebook open हो जाती Facebook के login पे ऐसा ही हमें button एक create करना है तो कैसे create करते हैं हमें यहाँ लिखना है पहले body part देते हैं body लिख दिया इसके बाद form action equal to अब आपको जो भी site link करानी है आप google पे जाएंगे और chrome पे जाके for example हमको google का यह page ही खुलना है अपने हम अपने page पे ऐसा page बना है हम ताकि यह google का page खुल जाए तो इसको हम यहाँ से copy कर लेते हैं और यहाँ पे हम paste कर देंगे अब हम input type हमें submit का button मनाना है और उसके अंदर हम क्या लिखना चाते हैं for example हमने लिखा value जो भी हम उस button के अंदर लिखना चाते हैं वो हम value पार्ट के अंदर देते हैं जैसे go to the google go to google लिख दीजे या जो भी लिख दीजे आपको जो भी site वो करनी है आप यहाँ पर डाल सकते हैं अब यह बनाया हमने और यहाँ पर हमने form close कर दिया क्योंकि देखिए यहाँ पर form हमने on किया था अब यहाँ पर हम body close कर देते हैं और अब हम इसे save करते हैं डेक्स्टॉप पे हम इसे save कर लेते हैं जी ओ जी के नाम से और .html .html इसका file extension चिनने में आप लोग को पता ही होगा सेब किया हमने यह देखिए doege करके जो हमने बनाई थी रहाँ पर click करते हैं यह देखिए go to the google का button बिन के आया है इस पर click करते हैं और यह देखिए google का page आपके सामने खुल के आगे तो अगर आपको यह समझ में आया हो तो एक बाद फिर से देख लेते हैं कि आपको क्या लिखना है form action जो भी आपको page यहाँ पर दिखाना है उसको आप वहाँ पर जाएए उसका link कॉपी करिए और यहाँ पर paste कर दीजे इसके बाद input type submit value जो भी value आप button के अंदर जो भी लिखना चाते हैं यहाँ पर आप लिख सकते हैं form close कर दिया body close enter run करा के फिर से देख लेते हैं enter google आगया click और यह open तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना मत भूलेगा थैंक्स पर वाचें